हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल IR Study में। दोस्तों इस वीडियो में हम कंकाल तंत्र के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में आने की जिनकी ज़्यादा संभावना होती है। यदि आप कंकाल तंत्र के इन क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं तो इन क्वेश्चन के अलावा आपको कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि नब्बे परसेंट क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएंगे। और अगर आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं तो इसके अलावा जो क्वेश्चन बनेंगे आप उनको भी सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए हम बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नया हो तो चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए हम देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन दिया गया यहाँ पर, मनुष्य के अक्षीय कंकाल में कुल कितनी हड्डियाँ होती है? ऑप्शन ए छब्बीस, ऑप्शन बी अस्सी, ऑप्शन सी एक सौ बीस या फिर ऑप्शन डी एक सौ सोलह। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। मनुष्य का जो अक्षीय कंकाल होता है, यहाँ पर देखिए ये जो आप नीला नीला देख रहे हैं यहाँ पर, ये ब्लू वाला, इसको बोलते हैं हम एक्सियल, एक्सियल यानी कि अक्षीय कंकाल। और इसमें टोटल जो बोन होती है वो अस्सी बोन होती है। लेकिन जो आप ये यहाँ पर पीला वाला देख रहे हैं, इस इसको बोलते हैं हम अपेंडिक्स यानी कि उपांगीय। उपांगीय कंकाल में टोटल एक सौ छब्बीस हड्डियाँ होती है और इन दोनों को जब हम ऐड कर देंगे तो मनुष्य के शरीर में टोटल दो सौ छह हड्डियाँ पाई जाएगी। क्वेश्चन पूछा गया था कि अक्षीय कंकाल तंत्र में कुल कितनी हड्डियाँ होती है। तो देखिए ये जो ब्लू वाला आप देख रहे हैं इसी को हम अक्षीय कंकाल बोलते हैं। यहाँ से ये यहाँ तक वाला, इसी का पूछा गया था कि इसमें टोटल अस्सी बोन होती है, यानी कि टोटल अस्सी हड्डियाँ इसमें होती है। आगे क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर दो, कंकाल तंत्र में ओस्टियोजेनेसिस अस्थि कोशिका का क्या कार्य होता है? ऑप्शन ए यह कोशिका क्या है, यह अस्थि कोशिका विभाजन है। ऑप्शन बी यह हड्डियों का रखरखाव करती है, या फिर ऑप्शन सी अस्थियों की मरम्मत करती है, या फिर ऑप्शन डी अस्थियों को जोड़कर यह रखती है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अस्थि कोशिका विभाजन है। यह क्या है, एकमात्र ओस्टियोजेनेसिस अस्थि कोशिका विभाजन करने वाली सेल है, क्योंकि देखिए जो सेल पाई जाती है, जो बोन सेल होती है वो चार प्रकार की होती है। तो देखिए एक, एक तो होती है ओस्टियोसाइट, और एक होती है ओस्टियोब्लास्ट, एक होती है ओस्टियोजेनेसिस। तो देखिए ओस्टियोजेनेसिस सेल के बारे में ही पूछा था। इन चारों में से ओस्टियोजेनेसिस सेल ऐसी है जो कि हड्डियों में कोशिका विभाजन करती है, और जो ओस्टियो ओस्टियोक्लास्ट है, ओस्टियोक्लास्ट क्या होती है, रिसोर्ट बोन्स करती है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, यह अस्थि कोशिका विभाजन करने वाली सेल है जो ओस्टियोजेनेसिस नाम से इसको हम जानते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर तीन, मानव की पसलियां किस हड्डी के साथ जुड़ी होती है? तो देखिए हमारे शरीर में टोटल चौबीस पसलियां पाई जाती है, लेकिन वो चौबीस पसलियां एक हड्डी के साथ जुड़ी होती है। उस हड्डी का नाम ही क्या होता है, ये आपसे पूछा गया है कि क्लेविकल बोन है, इलियम, स्टर्नम या फिर स्कैपुला। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्टर्नम। यहाँ पर देखिए ये जो आप ग्रीन वाला पार्ट देख रहे हैं इसी को हम स्टर्नम बोलते हैं, और ये सारे के सारे रिब्स होती है, ये इसी के साथ जुड़ी हुई होती है स्टर्नम के साथ। तो क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि पसलियाँ किस हड्डी के साथ जुड़ी होती है, तो स्टर्नम के साथ जुड़ी होती है। ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर चार है, मनुष्य में किसका पता लगाने के लिए अस्थि भवन परीक्षण किया जाता है? अस्थि भवन परीक्षण जो किया जाता है वो किसका पता लगाने के लिए किया जाता है, यानी कि किसका पता लगाने के लिए किया जाता है, जैसे औषधीय व्यसन है, अंतरिम ऊंचाई है, मस्तिष्क क्षमता या फिर अंतरिम आयु। तो देखिए मनुष्य की अंतरिम आयु का पता लगाने के लिए ही अस्थि भवन परीक्षण किया जाता है, यानी कि उसके बोन्स का परीक्षण करके उसकी आयु कितनी थी, टोटल उम्र कितनी थी, उसका पता लगाया जा सकता है। जो कि पुराने ज़माने के जो कंकाल मिलते हैं उन कंकाल में क्या होता है, ये अस्थि भवन परीक्षण ही किया जाता है, जिससे उस कंकाल की आयु पता चल जाती है कि वो कितना पुराना है। तो ऑप्शन डी होगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर पाँच, देखिए अस्थियों को मांसपेशियों से जोड़ने वाला ऊतक क्या कहलाता है? यानी कि जो बोन्स को मसल से जोड़ता है उस टिश्यू को क्या कहते हैं? स्नायु कहते हैं, कांड्रा कहते हैं, न्यूरॉन कहते हैं या फिर वसा में कहते हैं। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उसको कांड्रा कहते हैं। कांड्रा को क्या बोला जाता है? टेंडन भी बोला जाता है। तो देखिए यहाँ पर ये बोन देख रहे हैं आप, ये बोन अटैचमेंट जो होता है, देखिए यहाँ पर बोन टू मसल्स को जो जोड़ता है वो टेंडन जोड़ता है, और बोन टू बोन जो जोड़ता है उसको लिगामेंट जोड़ता है। तो देखिए यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये टेंडन है, और यहाँ पर ये बोन, और देखिए ये बोन और टेंडन से जो जुड़ा हुआ है मसल्स, इसी जोड़ को क्या कहते हैं हम? कांड्रा कहते हैं। ये कांड्रा से जुड़े हुए होते हैं बोन टू मसल्स। अगला क्वेश्चन दिया है क्वेश्चन नंबर छः है, देखिए हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती है? तो देखिए टोटल हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती है? ऑप्शन ए है पाँच सौ पैंसठ है, या फिर छः सौ छप्पन, छः सौ पैंसठ, ऑप्शन डी है यहाँ पर छः सौ छप्पन, वो सॉरी पाँच सौ छप्पन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हमारे शरीर में जो टोटल मसल्स पाई जाती है वो छः सौ छप्पन पाई जाती है। ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर सात, एक वयस्क मनुष्य में कितने स्वदंत यानी कि कैनाइन दांत होते हैं? तो देखिए टोटल कैनाइन दांतों के बारे में पूछा गया है। वैसे तो हमारे जो मुंह में टोटल बत्तीस दांत होते हैं, लेकिन इसमें से भी कैनाइन के बारे में पूछा गया है कि कैनाइन कितने होते हैं। ऑप्शन ए दो होते हैं, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी छः होते हैं, या फिर ऑप्शन डी आठ होते हैं। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, टोटल चार दांत होते हैं। तो देखिए टोटल आप देखें यहाँ पीले वाले जो दांत आपको दिखाई दे रहे हैं इसको तो बोलते हैं हम इंसीजर। तो देखिए चार ये नीचे की तरफ है तो चार ही ये ऊपर की तरफ होंगे, तो इनकी टोटल संख्या तो हो जाएगी आठ, यानी कि जो इंसीजर दांत हो गए सामने वाले उनकी आठ होगी। लेकिन आप ये जो यहाँ पर ब्लू वाला पार्ट देख रहे हैं, ये ब्लू वाला, इन्हीं को बोलते हैं हम कैनाइन, जो क्वेश्चन में पूछा गया था। तो देखिए दो ये नीचे की तरफ है तो दो ही ये ऊपर की तरफ भी होंगे, तो इनकी जो टोटल संख्या होगी वो चार होगी। तो देखिए ऑप्शन बी होगा हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसके बाद देखिए यहाँ पर आप अगर यहाँ पर देखें आप ये ये अगर आप यहाँ ये देख रहे हैं ऑरेंज वाले, ऑरेंज वाले को हम प्रीमोलर बोलते हैं, और नीचे इनकी संख्या अगर चार है तो ऊपर भी चार होगी, तो इनकी संख्या भी टोटल आठ होती है। और यहाँ पर ये टोटल जो यहाँ पर ये आप ग्रीन वाली देख रहे हैं हल्की सी फिरोजी कलर की, ये टोटल नीचे की तरफ छः है तो ऊपर की तरफ भी ये छः होगी, तो इनकी संख्या टोटल बारह होगी। अगर आप इनको ऐड करेंगे तो देखिए टोटल बत्तीस दांत हमारे चेहरे में यानी कि मुंह में आ जाएंगे। लेकिन कैनाइन के बारे में हमसे पूछा गया था तो कैनाइन की संख्या होती है चार।
अगला क्वेश्चन दिया गया है कि किसी किसी पेशी में संकुचनशील प्रोटीन कौन सा होता है। देखिए जो संकुचनशील प्रोटीन होता है वह कौन सा होता है उसके बारे में पूछा गया है। तो एक्टिन और मायोसिन होता है, या फिर मायोसिन और ट्रायोसिन होता है, या फिर एक्टिन और ट्रोपोसिन होता है, या फिर ट्रोपोसिन और मायोसिन होता है। तो देखिए इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। जो पेशीय संकुचन में प्रोटीन कार्य करता है वो एक्टिन और मायोसिन करता है। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इन क्वेश्चन को लगाने के बाद आपको 90% क्वेश्चन आप कंकाल तंत्र के यहीं से सॉल्व कर पाएंगे। आगे क्वेश्चन दिया गया, क्वेश्चन नंबर नौ दिया गया। देखिए नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है। तो देखिए टोटल जो बोन होती है वो कितनी होती है नवजात शिशुओं में। अगर मनुष्य की बात करें तो टोटल दो सौ छह होती है, लेकिन अगर जो शिशुओं की बात करें हम तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि टोटल तीन सौ बोन होती है शिशुओं में। तो जैसे जैसे डेवलपमेंट होता है बच्चे का तो धीरे धीरे बोन्स क्या होती है आपस में जुड़ करके वो दो बोन से एक ही बोन बना लेती है, दो से ज़्यादा बोन मिल करके एक ही बोन में बदल जाती है, जिससे टोटल हड्डियाँ वयस्क होने पर टोटल दो सौ छह हड्डियाँ ही रह जाती है। अगला क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर दस, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी हड्डियाँ होती है। तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस वाली स्लाइड से आपको बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे क्योंकि अक्सर एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हम। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। और यहाँ पर आप इस डायग्राम को देखिए, इस इमेज को देखिए आप, क्योंकि देखिए पहले क्या होता था कि कान की हड्डी छोटी कौन सी है उसका नाम पूछा जाता है कि स्टेपीज सबसे छोटी कान की हड्डी है। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि आने वाले जो अभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनमें इन बोन के नाम पूछे जा रहे हैं। जैसे यहाँ पर ये लिखा हुआ है फ्रंटल बोन, इसके लिखा हुआ है यहाँ पर ये पेरिटल बोन। तो देखिए ये जो पेरिटल लिखा हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन इस प्रकार बन रहा है कि जो पेरिटल बोन शरीर में पाई जाती है वो कहाँ पर पाई जाती है। ऑप्शन दे देगा कि जबड़े में पाई जाती है, या फिर हाथ में पाई जाती है, या फिर कूल्हे में पाई जाती है। तो ऐसे चार ऑप्शन दे देगा और आपसे पूछ लेगा कि ये पेरिटल बोन जो होती है वो इसकी स्थिति क्या है। तो देखिए इनके नाम आपको ज़रूर रिवाइज करने चाहिए। टोटल देखिए इन्हें क्रेनिकल बोन भी बोलते हैं, यानी कि इनको क्रेनियल बोन बोलते हैं, और इनकी संख्या टोटल आठ होती है। और इनको आपको ज़रूर से ज़रूर प्रैक्टिस में इनको लेना चाहिए, इन हड्डियों के नाम आपको पता होने चाहिए क्योंकि अब यहीं से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक तो देखिए आपको खोपड़ी की हड्डी यानी जो इसको कपाल बोलते हैं, देखिए ये पूरा का पूरा जो है ना यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये वाला पार्ट भी, इस पूरे पार्ट को मिला करके हम खोपड़ी बोलते हैं। लेकिन आप ये जो कलरफुल देख रहे हैं इसको बोलते हैं हम कपाल, हिंदी में इसको कपाल बोलेंगे हम, और कपाल को इंग्लिश में बोलते हैं हम क्रेनियल। तो देखिए ये क्रेनियल बोन जो होती है टोटल आठ होती है, तो टोटल आठ होती है क्रेनियल बोन। इसके अलावा जो चेहरा है हमारा ये ये पूरी हड्डी यहाँ पर भी होती है। तो देखिए फेशियल बोन जो होती है वो चौदह होती है, और फेशियल बोन के नाम भी अक्सर एग्जाम में पूछे जाने लगे हैं। जैसे यहाँ पर ये दिया गया है ओसिपिटल बोन, तो ओसिपिटल बोन की लोकेशन पूछी जाती है कि ओसिपिटल जो बोन है वो कहाँ पर पाई जाती है। तो देखिए संख्या तो आपको याद रखनी है, इस टोटल आठ बोन होती है हमारी खोपड़ी में। इसके अलावा आपको ये याद रखना है।
यहाँ पर ये क्रेनियल बोन के नाम से, यानी कि कपाल में टोटल आठ हड्डियाँ होती है, इसको हम कपाल लिख सकते हैं यहाँ पर कि कपाल में टोटल आठ हड्डी होती है। लेकिन इन हड्डियों के नाम भी आजकल बहुत ज़्यादा पूछे जाने की संभावना हो रही है, इसलिए जैसे यहाँ पर ये टेम्पोरल बोन दिया गया है, टेम्पोरल बोन दो होती है, जैसे एक टेम्पोरल बोन इधरली तरफ है तो एक दूसरी तरफ होगी। तो देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो देखिए ये मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी पूछ ली गई है। इसका आंसर लगभग लगभग हर स्टूडेंट को पता होता है, नहीं हर एस्पिरेंट को पता होता है कि सबसे छोटी हड्डी जो होती है वो ऑप्शन सी स्टेपीज होती है। इसको आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और इसकी लोकेशन भी आप देख सकते हैं। देखिए ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर, इसी पार्ट में स्टेपीज हड्डी पाई जाती है, यानी कि कान में तीन हड्डियाँ मिलती हैं। इसके अलावा देखिए ये वाली जो स्टेपीज हड्डी है वो यहाँ पर है। इसके अलावा दो दो हड्डियाँ और पाई जाती है कान में, टोटल एक कान में तीन हड्डियाँ होती है, दोनों कान में छः हड्डियाँ होती है। दूसरी का हड्डी का नाम क्या है? इनकस है। और तीसरी हड्डी का नाम क्या है? मैलियस है। तो देखिए इनकस यानी कि इनकस और मैलियस, इन वाली हड्डियों के नाम भी आपको याद होने चाहिए स्टेपीज के अलावा। देखिए स्टेपीज के अलावा आपको क्या होना चाहिए, इन वाली हड्डियों के नाम भी पता होने चाहिए कि मैलियस और इनकस ये भी कान में पाई जाने वाली हड्डी है। अगला क्वेश्चन दिया गया देखिए टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है, यानी कि कहाँ पाई जाती है, उसकी लोकेशन पूछी जा रही है। हाथ में पाई जाती है, पैर में पाई जाती है, खोपड़ी में पाई जाती है या फिर कमर में पाई जाती है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ये वाली हड्डी देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये सामने वाली हड्डी, ये वाली, इसी को बोलते हैं टीबिया हड्डी। तो देखिए टीबिया बोन यही वाली होती है। और इसके पीछे जो आप देखेंगे, इसके पीछे वाली बोन को यदि आप देखें यहाँ पर, ये वाली बोन देखें आप, इसको बोलते हैं हम फिबुला। तो देखिए टीबिया हड्डी क्या होती है, फिबुला से थोड़ी सी बड़ी होती है, यानी कि ये बड़ी वाली हड्डी को का नाम ही क्या होता है, टीबिया होता है। और इसके पीछे जो जस्ट इसके पीछे होती है उसको फिबुला के नाम से जाना जाता है। तो देखिए इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। यह जो हड्डी होती है टीबिया वो पैर में पाई जाती है और वो भी नीचे की तरफ। इसी के ऊपर जो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फीमर है। तो ये अगली हड्डी पूछी गई है कि हमारे शरीर की सबसे मजबूत हड्डी कहाँ स्थित है, सबसे मजबूत हड्डी कौन सी होती है, ये हमें पूछा गया है। तो देखिए सबसे मजबूत की अगर हम बात करें तो ऑप्शन बी होगा जबड़े की हड्डी। इसको देखिए मैंडिबुलर बोलते हैं। मैंडिबुलर क्या, इसके ऊपर वाला भाग क्या होता है, फिक्स होता है। लेकिन ये जो मैंडिबुलर होता है ना, ये इस ये क्या होता है, गति कर सकता है। यानी कि देखिए जब हम बोलने हैं, जब बोलते हैं हम तो नीचे वाला जबड़ा ही हिलता है ये, तो ऊपर वाला क्या होता है, फिक्स रहता है। तो इसको मैंडिबुलर के नाम से भी जाना जाता है। और ये सबसे सबसे ज़्यादा मजबूत हड्डी है। इसी के अलावा अगर शरीर के कठोरतम भाग की अगर हम बात करें तो सबसे कठोरतम भाग ये दांतों का इनेमल होता है। इन दांतों के ऊपर जो कवरिंग होती है इनेमल की, इनेमल की जो कवरिंग होती है, इनेमल क्या होता है, हमारे शरीर का सबसे ज़्यादा कठोरतम भाग है। और जबड़े की हड्डी क्या होती है, सबसे ज़्यादा कठोर होती है। अगला क्वेश्चन दिया गया चौदह, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो देखिए फीमर है, इसका आंसर तो सबको ही पता है, ये फीमर होती है, ऑप्शन ए होगा इसका आंसर। और इस फीमर में क्या होता है, रेड बोन मैरो होती है, यानी कि बोन मैरो यहाँ पर आरबीसी का निर्माण होता है। और ये लॉन्ग बोन है, ये सबसे बड़ी हड्डी है जो कि देखिए यहाँ पर ये पाई जाती है। ये क्या होती है, हमारी जांघ में पाई जाने वाली हड्डी है फीमर।
अगला क्वेश्चन दिया गया, देखिए कोलेजन प्रोटीन अस्थियों में लगभग कितने प्रतिशत पाया जाता है। तो देखिए कोलेजन प्रोटीन से हड्डियों का निर्माण होता है और हड्डियों का निर्माण में ये क्या है, अपने भूमिका निभाती है। तो अगर हम इसके प्रतिशत की बात करें तो ऑप्शन ए होगा इसका आंसर। टोटल अगर हम प्रतिशत की बात करें तो तैंतीस परसेंट जो कोलेजन प्रोटीन पाया जाता है वो अस्थियों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन दिया है कंकाल तंत्र में कार्टिलेज किस कोशिका का बना हुआ होता है। तो कार्टिलेज क्या होता है, हड्डियों से थोड़ा सा सॉफ्ट होता है और ये किस सेल से बना हुआ होता है, किस कोशिका से बना हुआ होता है, उस सेल का नाम ही हमसे पूछा गया है। जैसे मोनोसाइट है या फिर कॉन्ड्रोसाइट, लिम्फोसाइट या फिर सेप्टिसाइट। तो देखिए लिम्फोसाइट क्या होती है, तो आरबीसी की सेल होती है, आरबीसी। अगर हम कॉन्ड्रोसाइट की बात करें तो यही होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कार्टिलेज जो बनी होती है वो कॉन्ड्रोसाइट से बनी होती है, ऑप्शन बी होगा इसका आंसर। और देखिए यहाँ पर ये देखिए आप, जो हमारा कान का कान होता है, बाहरी कान, और जो हमारी नोज़ होती है यानी कि नाक, जो नाक वाली टिप होती है, ये सभी कार्टिलेज की बनी होती है। कार्टिलेज क्या होता है, इसमें इलास्टिसिटी पाई जाती है, यानी कि इलास्टिक वाले गुण इसमें कार्टिलेज में होते हैं, जिसको हम अगर हम देखिए अपने कान को मोड़ भी दें तो वापस से ये वैसा ही बन जाएगा जैसे हम उससे हाथ हटाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, देखिए मानव चेहरे में कितनी हड्डियां होती है। तो देखिए एक तो वो जिसमें हमने अभी देखा था कि टोटल कपाल हड्डी कितनी थी और उनके नाम, और एक बार एक ये वाली स्लाइड है जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो देखिए इनके नाम भी आपको पता होने चाहिए। देखिए रेलवे रेलवे में काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से बने हैं क्योंकि हमसे हड्डियों के नाम पूछे जा रहे हैं। इसके साथ साथ चेहरे में कुल कितनी हड्डी होती है ये तो आपको पता ही होना चाहिए कि चौदह हड्डियाँ होती है, लेकिन इसके साथ साथ आपको इन हड्डियों के नाम भी पता होने चाहिए कि इन हड्डियों के नाम को आप एक दो बार ज़रूर रिवाइज़ कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि इनकी लोकेशन पूछी जाती है कि लोकेशन ये वाली हड्डी कहाँ पाई जाती है। जैसे ये ये तो मैक्सिबल है, देखिए ये ऊपर वाला जो जबड़ा होता है ये फिक्स होता है, और जो मैंडिबल होता है नीचे वाला, ये जब हम बोलते हैं तो ये चलता है, या खाना वगैरह हम जब खाते हैं ये चलता है। इसके अलावा देखिए वोमर हड्डी है, यहाँ पर देखिए जाइगोमेटिक हड्डी है, इसके अलावा पैलेटाइन हड्डी है, नेज़ल है, लैक्रिमल लैक्रिमल हड्डी यहाँ पर पाई जाती है, दोनों दोनों तरफ पाई जाती है, दो हड्डी होती है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर ये इन्फेरियर नेज़ल है। तो इन हड्डियों के नाम आपको ज़रूर से ज़रूर पता होने चाहिए। वैसे तो देखिए यहाँ पर जो अच्छे लेवल के क्वेश्चन बनते हैं वो यहीं से बनते हैं, और यहाँ से बनने वाले क्वेश्चन, क्योंकि देखिए जो पहले क्वेश्चन बनते थे वो थोड़े से आसान बनते थे, लेकिन अभी क्या है लेवल थोड़ा सा अप हो गया है। तो इनको इनको बार बार आप रिवीजन जब करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपको पता हो जाएगी कि जैसे वोमर हड्डी है वो इसकी लोकेशन कहाँ है, तो ये चेहरे में पाई जाती है। तो देखिए यहाँ पर ये नाक के नीचे पाई जाती है वोमर हड्डी। तो देखिए टोटल चेहरे में चौदह हड्डी होती है और उनमें से कुछ के नाम आपको पता होने चाहिए जो कि एग्जाम में पूछे जाने की संभावना इनकी होती है। अगला क्वेश्चन दिया गया, देखिए मानव शरीर में फ्लोटिंग रिब्स यानी कि झूलती पसलियों की संख्या टोटल कितनी है। तो देखिए टोटल जो हमारे शरीर में पसलियाँ पाई जाती है वो वो टोटल चौबीस पाई जाती है, लेकिन उनमें से कुछ ऐसी पसलियाँ होती हैं जो कि स्टर्नम से जुड़ी हुई नहीं होती है। स्टर्नम से जो हड्डी जुड़ी हुई नहीं होती है उसी हड्डी को हम क्या कहते हैं, फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं, यानी कि फ्लोटिंग रिब्स यानी कि झूलती पसलियाँ कहते हैं। और ऐसी जो संख्या होती है इनकी वो दो होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए ये वाली बाकी की जो आप देख रहे हैं ये घूम के यहाँ पर आप देख रहे हैं इसको यहाँ पर आ गई स्टर्नम से जुड़ रही है। ये वाली भी देखिए, ये ये वाली हड्डी क्या है, स्टर्नम है, जिनसे पसलियाँ जुड़ी हुई होती है। लेकिन अगर आप इनको देखें तो ये यहाँ स्टर्नम से जुड़ी हुई है, पर आप अगर आप ध्यान से देखें ये वाला, ये वाली रिब्स तो देखिए ये यहीं तक है, और एक यहाँ पर ये वाली देखिए आप, ये दोनों रिब्स यानी कि ये ग्यारहवें नंबर की है और ये बारहवें नंबर की है, यानी कि ये बारह जोड़ी होती है ना टोटल, बारह जोड़ी, बारह इधर और बारह इधर, टोटल चौबीस होती है पसलियाँ। तो ग्यारहवें और बारहवें नंबर की जो पसलियाँ होती है उन्हीं को हम फ्लोटिंग रिब्स के नाम से जानते हैं, झूलती पसलियों के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये क्या होती है, ये ये स्टर्नम से जुड़ी हुई नहीं होती है, इसलिए इनको फ्लोटिंग रिब्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कॉलर बोन के नाम से किस हड्डी को जाना जाता है। तो देखिए कॉलर बोन की हड्डी के बारे में पूछा गया है कि कॉलर बोन किसको बोला जाता है, रेडियस है, अल्ना है, या फिर क्लेविकल या पेल्विस। आंसर हो देखिए ऑप्शन सी हो जाएगा, उसको क्लेविकल बोन हम बोलते हैं, ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जो कॉलर बोन होती है, देखिए ये कॉल यहाँ पर देखिए हमारा कॉलर पाया जाता है, यानी कि कॉलर होता है, चाहे शर्ट हो टी शर्ट हो, कॉलर के पास वाली हड्डी होती है। ये आप ग्रीन वाली जो देख रहे हैं ये कॉलर बोन, इसको इसीलिए बोला जाता है क्योंकि ये कॉलर के पास में होती है। और यहाँ पर आप ये पीछे ये बड़ी वाली हड्डी जो देख रहे हैं आप दोनों तरफ, ये बड़ी वाली हड्डी, इसको बोलते हैं हम स्कैपुला। स्कैपुला हड्डी जैसे हम दोनों अपने हाथ पीछे की तरफ करेंगे तो कमर में दो हड्डियाँ बाहर की तरफ निकलेगी ऊपर की तरफ, तो ये दो हड्डियाँ जो होती है इन्हीं को हम स्कैपुला बोलते हैं, स्कैपुला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, देखिए मानव हाथ की भुजा में कुल कितनी हड्डियाँ पाई जाती है। तो हमारे हाथ की जो भुजा है टोटल, उसमें टोटल कितनी हड्डियाँ पाई जाती है यही हमसे पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, टोटल तीन हड्डियाँ पाई जाती है। तो देखिए यहाँ से लेकर के अगर आप बात करें, यहाँ से लेकर के ये और ये यहाँ तक, ये होता है पूरा भुजा, और इसमें टोटल तीन ही हड्डियाँ पाई जाती है। एक तो ह्यूमरस है, ये पीली वाली तो ह्यूमरस है। इसके अलावा देखिए ये रेडियस हड्डी है, यहाँ पर अगर आप देखें ये पिंक कलर की सी ये रेडियस है, और ये टोटल यहाँ पर हल्के ब्लू कलर की जो दिख रही है इसको बोलते हैं हम अल्ना। ये तो देखिए अल्ना है, और यहाँ पर ये रेडियस है, ये तो रेडियस है, और इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये ह्यूमरस है, ह्यूमरस। देखिए यहाँ से लेकर के ये ग्रीन वाला जो पार्ट देख रहे हैं आप, इसमें टोटल हड्डियाँ होती है सत्ताईस, लेकिन यहाँ से लेकर के यहाँ तक वाले पार्ट में टोटल तीन ही हड्डियाँ होती है, यानी कि ये तो होती है भुजा। इस भुजा में टोटल हमारा हाथ जो होता है ना सिर्फ इतना इतना ही होता है। यहाँ पर आप देखिए इमेज देख सकते हैं, ये ये हमारा हाथ होता है इतना इतना ही सिर्फ, लेकिन ये जो भुजा होती है वो ये भुजा यहाँ से लेकर के यहाँ तक होती है, इसमें तीन हड्डियाँ होती है और हाथ में टोटल सत्ताईस हड्डियाँ होती है। तो देखिए चौदह तो हमारी इसमें ही होती है, उंगलियों में ही, चौदह हड्डी तो उंगलियों में ही हो गई। इसके अलावा पांच हड्डी हमारी ये ऊपर की तरफ है और आठ हड्डियाँ हमारी यहाँ पर कार्पल की है। तो देखिए टोटल हड्डियाँ जो हो जाएगी इस हाथ में वो हो जाएगी सत्ताईस। तो देखिए एक हाथ में होती है तीस हड्डियाँ टोटल, दूसरे हाथ में भी तीस हड्डी होगी, एक पैर में होती है तीस हड्डियाँ, दूसरे पैर में भी तीस हड्डियाँ होंगी, तो टोटल जो हाथ और पैरों में हड्डियाँ हो जाएगी वो तो एक सौ बीस हो जाएगी। और बाकी बची हुई छः हड्डियाँ, छः हड्डियाँ क्या होती है, कूल्हे की हड्डियाँ होती है, दो दो तो कूल्हे में होती है, इसके अलावा दो दो हड्डियाँ, एक तो होती है देखिए स्कैपुला और एक होती है यहाँ पर क्लेविकल। तो देखिए छः हड्डियाँ हो गई। तो टोटल हमारा जो एक्सियल होता है, एक्सियल में तो अस्सी हड्डियाँ होती है और जो उपांगी होता है उसमें टोटल एक सौ छब्बीस हड्डियाँ होती है और इस प्रकार टोटल दो सौ छः हड्डियाँ हमारे शरीर में होती है। चलिए उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।